स्वागत है दोस्तों आपका हमारे चैनल Dhakad Online Study में। दोस्तों इस वीडियो में हम राज्य दर्शन के अंदर देवभूमि utrakhand ke bare me बात करेंगे, जिनके अंदर हम 21 टॉपिक जो है एक ही वीडियो के अंदर कवर करेंगे, जिसके अंदर स्थिति विस्तार से लगाकर कला, संस्कृति, इतिहास तथा भौगोलिक रूप सभी जो है इस वीडियो में हम पूरी तरह से अध्ययन करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं utrakhand ke bare me. तो उत्तराखण्ड के अंदर जो है बहुत सारे पर्वत, पठार और दर्रे, नदियाँ और वन्य जीव अभ्यारण्य आते हैं, जिनके अंदर हम सभी को जो है एक एक पॉइंट या डिटेल वाइज जो है इस वीडियो के अंदर पूरी तरह से जो है समझने वाले हैं। तो सबसे पहले हम utrakhand ke bare me समझ लेते हैं। तो उत्तराखण्ड में आपका स्वागत है। उत्तराखण्ड का गठन जो है 9 नवंबर 2000 को भारत के 27वें राज्य के रूप में हुआ, जब इसे उत्तरी या उत्तर प्रदेश से अलग किया गया था। हिमालय पर्वत श्रृंखला की तलहटी में स्थित यह मुख्यतः एक पहाड़ी राज्य है, जिसके उत्तर में चीन, पूर्व में नेपाल की जो है अंतर्राष्ट्रीय सीमा आती है और उत्तर पश्चिम में हिमाचल प्रदेश है। इसका क्षेत्रफल जो है तिरपन हजार चार सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। जनसंख्या सौ पॉइंट छियासी लाख है और राजधानी देहरादून है। इसके अंदर तेरह जिले हैं और साक्षरता दर अठहत्तर पॉइंट अस्सी प्रतिशत है। अक्षांश अट्ठाईस डिग्री तिरालीस उत्तर से इकतीस डिग्री सत्ताईस उत्तर तक स्थित है। राज्य भाषा जो है हिंदी संस्कृत है। गठन जो है 9 नवंबर 2000 को हुआ और राज्यपाल गुरमीत सिंह और मुख्यमंत्री जो है पुष्कर सिंह धामी हैं। विधानसभा के अंदर बात करें तो इकहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में तीन और लोकसभा में पाँच सीटें हैं। उच्च न्यायालय जो है उत्तराखण्ड में स्थित है। राजकीय चिन्ह तीन पर्वत चोटियां के मध्य गंगा की चार लहरें वाला है। राज्य पक्षी मोनाल है और राज्य पुष्प ब्रह्मा कमल है और राज्य वृक्ष बुरांश है। राज्य तितली जो है वो कॉमन पिकॉक है और राज्य वन्य पशु जो है वो कस्तूरी मृग जो है इस राज्य का राज्य पशु है। उसके बाद अगला जो है utrakhand ke prmukh sthal व उनके उपनाम। तो सोहरा घाटी को पिथौरागढ़ कहते हैं, छोटा कश्मीर पिथौरागढ़, केदार जू थल केदार या पिथौरागढ़ को कहते हैं, उत्तर का काशी जो है अल्मोड़ा को कहते हैं, हिमालय की द्वारिका जो है द्वारहट अल्मोड़ा को कहते हैं, विभाडेश्वर अल्मोड़ा को कहते हैं, बाल मिठाई का घर अल्मोड़ा, ताम्र नगरी अल्मोड़ा, पीतल नगरी अल्मोड़ा, मंदिरों की नगरी अल्मोड़ा, व्याघ्रेश्वर बागेश्वर, नीलगिरी बागेश्वर, उत्तर का वाराणसी बागेश्वर, भारत का स्विट्जरलैंड कौसानी या बागेश्वर, चंपावती चंपावत को, सरोवर नगरी नैनीताल को, अलकापुरी चमोली को, द्रोणागिरी ऋषिकेश को, हर्बल गार्डन ऋषिकेश, मुनि की रेती ऋषिकेश, संत नगरी ऋषिकेश और सैनिक नगरी देहरादून, पहाड़ों की रानी masuri देहरादून, मूर्तियों का भंडार लाखामंडल देहरादून, सिल्क पार्क देहरादून, संस्कृत नगरी ऋषिकेश haridvar, माया नगरी haridvar, कुंभ नगरी haridvar, पूर्व का वेनिस haridvar. उसके बाद उत्तराखंड राज्य का इतिहास में उत्तराखंड का नाम केदारखंड, मानखंड और हिमवत जैसे पुराने हिंदू ग्रंथ में भी पाया गया। यहाँ पर कुषाण, कुदीन, कनिष्क, समुद्रगुप्त, पूर्वास, कस्तूरी, पाल, चंद्र पवार और आखिर में अंग्रेजों ने शासन किया था। इस स्थान पर बहुत सारे पवित्र तीर्थ स्थल और मंदिर होने की वजह से इस स्थान को जो है देवभूमि के नाम से जाना जाता है। इस पहाड़ी इलाके में पर्यटकों को देखने के लिए कई सारी जगह हैं। यहाँ पर कई सारे सुंदर पर्यटन स्थल देखने को मिलते हैं। यहाँ पर haridvar, ऋषिकेश, देहरादून, उत्तरकाशी, गंगोत्री, यमुनोत्री, kedarnath, badrinath जैसे प्रसिद्ध और पवित्र तीर्थ स्थल हैं। लेकिन सन 1935 में इस राज्य को जो है utranchal का नाम दिया गया, केवल संयुक्त प्रांत कहा गया, मगर 1950 में इसे प्रांत का नाम बदलकर उत्तर प्रदेश नाम दिया गया और utranchal इसी का ही हिस्सा रहा। लेकिन 9 नवंबर 2000 को utranchal को अलग करके राज्य का दर्जा दिया गया। इसकी वजह से भारत का सत्ताईसवां राज्य निर्माण हुआ। 1 जनवरी 2007 से राज्य का नाम utranchal से बदलकर utrakhand जो है इसका कर दिया गया है। बात करें राज्य के जो है वर्तमान मुख्यमंत्री और इसके पहले मुख्यमंत्री, तो पहले जो इसके मुख्यमंत्री थे वो नित्यानंद स्वामी थे और इसके प्रथम जो है गवर्नर सुरजीत सिंह बरनाला थे। वर्तमान में इसके गवर्नर जो है लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह हैं। और बात करें इसके मुख्यमंत्री की तो मुख्यमंत्री श्री पुष्कर सिंह धामी हैं। तो ये हमारे उत्तराखंड के प्रथम तथा वर्तमान राज्यपाल और मुख्यमंत्री हो जाएंगे। उसके बाद आगे बात की जाए तो इसके अंदर तेरह जिले हैं। तो पहला जो है अल्मोड़ा, दूसरा बागेश्वर, तीसरा चमोली, चौथा चंपावत, पांचवा देहरादून, छठा haridvar, सातवां नैनीताल, आठवां पौड़ी गढ़वाल, नौवां टिहरी गढ़वाल, दसवां उत्तरकाशी, ग्यारहवां पिथौरागढ़, बारहवां रुद्रप्रयाग और इसका जो तेरहवां जिला है वो उधम सिंह नगर है। इसके बाद आगे देखा जाए तो इसमें जो है प्रमुख रूप से जो नदियां हैं वो टोंस नदी है, यमुना नदी है, भागीरथी है, भिलांगना नदी है, अलकनंदा नदी है, विष्णु गंगा या धौली गंगा नदी आती है, पिंडार नदी आती है और मंदाकिनी नदी आती हैं। ये जो है इसके अंदर पांच प्रयाग भी है, देवप्रयाग, विष्णु प्रयाग, कर्णप्रयाग, रुद्रप्रयाग जो भी है ये इसके अंदर ही आते हैं। उसके बाद अलकनंदा नदी की बात करें तो इसका जो उद्गम स्थल है उत्तरकाशी और चमोली सीमा पर स्थित स्वर्गारोही पर स्थित सतोपंथ ग्लेशियर से होता है। लंबाई की बात करें तो इसकी एक सौ पचानवे किलोमीटर है और सहायक नदियाँ सरस्वती, पश्चिमी धौली गंगा, नाबालिका, लक्ष्मण गंगा और नंदाकिनी, पिंडार और मंदाकिनी जो है इसकी प्रमुख सहायक नदियां हैं। यमुना नदी तंत्र के अंदर इसका उद्गम स्थल उत्तरकाशी के बंदरपूंछ पर्वत के दक्षिणी पश्चिमी ढाल पर स्थित यमुनोत्री हिमनद से होता है और इसकी लंबाई 136 किलोमीटर है। इसके सहायक नदियां ऋषि गंगा, हनुमान गंगा, कृष्णाघाट, कमलघाट, बद्रीघाट, टोंस, खुतनूघाट, बर्नीघाट आदि हैं। यमुना नदी उत्तरकाशी व देहरादून से बहते हुए राज्य से बाहर निकल जाती हैं।
उसके बाद आगे जो नदी है वो टोंस नदी है, इसकी लंबाई 148 किलोमीटर है। उत्तरकाशी स्थित बंदरपूंछ पर्वत के उत्तर सर्वारोहिणी ग्लेशियर से निकलती है। टोंस नदी पर इच्छाड़ी बांध है जो उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। टोंस नदी और यमुना का संगम देहरादून के कालसी में होता है। उसके बाद आगे जो नदी है वो है भागीरथी नदी। भागीरथी नदी का उद्गम उत्तरकाशी जिले के गंगोत्री से 19 किलोमीटर दूर स्थित शिवलिंग शिखर से सटे गंगोत्री हिमनद के गोमुख नामक स्थान से ये निकलती है। इसकी लंबाई 205 किलोमीटर है। सहायक नदियों की बात करें तो मेद गंगा, दूध गंगा, राम गंगा व बाल गंगा नदियाँ जो है इस भागीरथी नदी की सहायक नदियाँ हैं और भागीरथी नदी से पर जो है 20 से अधिक नदियाँ इसमें मिलती हैं। पर्वतों की बात करें तो नंदा देवी पर्वत, कामेट पर्वत, नंदा देवी पूर्व, अभिगमीन पर्वत, माणा पर्वत, मुकुट पर्वत, badrinath पर्वत और चेखम्बा पर्वत और त्रिशूल पर्वत जो है प्रमुख हैं। नंदा देवी की सबसे ऊंची चोटी नंदा देवी है, कामेट की कामेट है और badrinath, चेखम्बा और त्रिशूल की जो है सबसे ऊंची चोटी गंगोत्री है। इस राज्य का सबसे ऊंचा जो पर्वत है वो नंदा देवी है, जिसकी ऊंचाई जो है सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर जो है है। उसके बाद कामेट की सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर आती हैं। नंदा देवी पूर्व और पश्चिम दो चोटियां हैं। और उसके बाद अगला जो टॉपिक है वो है नंदा देवी के बारे में। नंदा देवी की ऊंचाई सात हज़ार आठ सौ सत्रह मीटर, चमोली जनपद में ये स्थित है, राज्य की सबसे ऊंची चोटी है। अगर बात की जाए नंदा देवी की तो नंदा देवी भारत में हिमालय की जो है दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। विश्व में इसका ऊंचाई के स्थान पर जो है तेईसवां स्थान आता है। नंदा देवी पूर्व में ऋषि गंगा तथा पश्चिम में गौरी गंगा घाटी के बीच जो है स्थित है। उसके बाद नंदा देवी पर्वत समूह में नंदा देवी पूर्वी जिसे सुनंदा पर्वत भी जो है कहा जाता है। कामेट पर्वत की बात की जाए तो यह राज्य की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है जो चमोली में स्थित है। इसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ छप्पन मीटर है। कामेट पश्चिमी धवल गंगा तथा सरस्वती नदियों के मध्य कामेट पर्वत तीन हिमांचित पर्वतों से घिरा हुआ है। माणा, मुकुट, अभिगामिनी पर्वत जो है आदि आते हैं। उसके बाद नैनीताल की बात की जाए तो नैनीताल जो है वो स्कंद पुराण में से ऋषि सरोवर कहा जाता है और नैनीताल को सरोवर नगरी, झीलों की नगरी भी कहा जाता है। नैनीताल सात पहाड़ियों से घिरा है। चाइना पीक, शेर का डांडा, आर्यपात, देवपात, हाड़ीवादी, स्नो व्यू, आलमसरिया कांटा। नैनीताल की खोज अठारह सौ इकतालीस में सीपी बेरन ने की थी। नैनीताल जो है एक उत्तराखंड की प्रमुख झील है। उसके बाद आगे की जो ताल या झील है वो है भीमताल, जो उत्तराखंड के नैनीताल जिले में स्थित है और कुमाऊं का सबसे बड़ा ताल है।
नौकुचिया ताल की बात करें तो यह नैनीताल से 26 किलोमीटर और भीमताल से 5 किलोमीटर दूरी पर नैनीताल जिले में स्थित है। नौकुचिया ताल कुमाऊं की सबसे गहरी झील या ताल है। नौकुचिया ताल में जो है नौ कोने हैं, इसे इसलिए नौकुचिया ताल झील कहा जाता है। उसके बाद आगे जो झील है वो सात ताल है। सात ताल जो है नैनीताल से 22 किलोमीटर और भीमताल से 4 किलोमीटर दूरी पर जो है कुमाऊं की सबसे सुंदर झील है। यहाँ पर सात झीलें थी जिसमें से कई सूख गई हैं। इनके अंदर नल दमयंती, गरुड़ या पन्ना ताल, पूर्ण ताल, लक्ष्मण ताल व राम सीता ताल प्रमुख झीलें हैं। आगे जो झील है वो है खुरपा ताल। खुरपा ताल नैनीताल से 12 किलोमीटर दूरी पर स्थित है और इसका आकार जो है वो जानवरों के खुर के समान है, इसलिए इसे खुरपा ताल झील कहते हैं। आगे की जो झील है वो है द्रोण सागर। यह ताल उधम सिंह नगर के काशीपुर से दो किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। यह गुरु द्रोण ने अपने शिष्यों को यह धनुर्विद्या की शिक्षा दी थी। गिरी ताल उधम सिंह नगर जिले में है और श्यामला ताल जो है वो चंपावत जिले में है, जहाँ पर जो है सफ़ेद कमल के फूल मिलते हैं। श्यामला ताल के किनारे विवेकानंद आश्रम स्थित है और यहाँ पर झूला मेला लगता है। आगे जो जी टाइगर रिजर्व है उसके अंदर उत्तराखंड में दो टाइगर रिजर्व हैं। पहला है जिम कार्बेट नेशनल पार्क, उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रथम टाइगर रिजर्व बना था। दूसरा है राजाजी नेशनल पार्क, जो अड़तालीसवां टाइगर रिजर्व 2015 में जो है इसको घोषित किया गया था। उत्तराखंड राज्य में छह राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क है। गंगोत्री, राजाजी, नंदा देवी, जिम कार्बेट और गोविंद, और छठा जो है वो है फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान। बात करें जिम कार्बेट नेशनल पार्क की तो इसकी स्थापना 1936 में हुई। विस्तार 520.82 वर्ग किलोमीटर पौड़ी नैनीताल जनपद में है। उत्तराखंड व भारत का जो है ये प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है। भारत का प्रथम टाइगर रिजर्व भी है। उन्नीस सौ तिहत्तर में जो है इसे प्रथम टाइगर प्रोजेक्ट यहाँ शुरू किया गया था। अगला है राजाजी नेशनल पार्क। इसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में की गई। विस्तार 820.42 वर्ग किलोमीटर है। तीन जनपदों में फैला हुआ है, देहरादून, haridvar और पौड़ी। पार्क मुख्यालय इसका देहरादून है और यहाँ निवास करने वाले जीव में जो है हाथी, शेर, चीता, टाइगर, नीलगाय, हिरन आदि आते हैं। राजाजी नेशनल पार्क का नाम स्वतंत्र भारत के भारतीय गवर्नर जनरल राजगोपालाचारी के नाम पर जो है रखा गया था। अगला है गंगोत्री नेशनल पार्क। स्थापना उन्नीस सौ नवासी में की गई थी। विस्तार 2390 वर्ग किलोमीटर है। उत्तरकाशी जनपद में जो है ये फैला हुआ है। राज्य का क्षेत्रफल के आधार पर सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। यहाँ पर निवास करने वाले जीव मोनाल पक्षी, हिम तेंदुआ आदि आते हैं। नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ बयासी में की गई। छह सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर इसका क्षेत्रफल है और चमोली जनपद में ये आता है। पार्क का मुख्यालय जोशीमठ है और यहाँ निवास करने वाले जीवों में हिमालय भालू, स्नो लेपर्ड, मस्क डियर, मोनाल आदि आते हैं। उन्नीस सौ अट्ठासी में इसे यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया। उत्तराखंड में सात जो है वन्य विहार है, kedarnath, अस्कोट, गोविंद, सोन नदी, नंदौर, बिनसर तथा masuri जो है ये वन्य जीव विहार जो है उत्तराखंड में स्थित हैं। उत्तराखंड के नृत्यों में रणभूत नृत्य गढ़वाल क्षेत्र में जो लोग युद्ध में वीरगति प्राप्त करते हैं उन्हें देवता के समान आदर प्राप्त होता है और रणभूत नृत्य इस शहीदों की आत्मा को शांति देता है। थड़िया नृत्य बसंत पंचमी से मेष संक्रांति तक किया जाता है। उसके बाद अगला जो नृत्य है उसमें ये थड़िया नृत्य जो है इसमें विवाहित लड़कियां नृत्य करती है जो पहली बार जो है मायके से आती हैं। इसके विशेष सामाजिक तथा आध्यात्मिक होते हैं। चौफुला नृत्य गढ़वाल क्षेत्र का श्रृंगार भाव प्रधान नृत्य है और इसमें किसी वाद्य यंत्र का प्रयोग नहीं होता है। घसियारी नृत्य पर्वत श्रृंखला में घास काटती हुई समवयस्कों का नृत्य है। भेला नृत्य दीपावली तथा हरिबोधनी की रात में गढ़वाल के गांव में यह नृत्योत्सव मनाया जाता है। और खुसोड़ा जो नृत्य है यह गति से मौज किए जाने वाला नृत्य है। वाद्य स्वरों से में भी यह नृत्य जो है किया जाता है। उसके बाद अगला जो नृत्य आता है वो है छोलिया नृत्य। छोलिया नृत्य तलवार नृत्य भी कहते हैं। ढोल दमाऊ के शहरों में तलवार चलाने का स्त्री पुरुषों का यह नृत्य वीर भावना से ओतप्रोत है। और केदारा नृत्य ढोल दमाऊ के कठोर वाद्य स्वरों में विकट तलवार एवं लाठी संचालन की तांडव शैली का यह अद्भुत नृत्य है। सराय सरो नृत्य ये युद्ध कौशल का अनोखा नृत्य है। पहले ठकुरी राजा दूसरे ठकुरी राजा की पुत्री का अपहरण करने जाते थे। विवाह न होने पर जो है ये युद्ध होता था। अगला नृत्य है चेती पसारा। चेत के सारे महीने व्यावसायिक जाति के लोग अपने अपने ठाकुरों के घर के आगे गाते और नाचते हैं। शिव पार्वती नृत्य जो है यह नृत्य बद्दी या मिरासी शिव के कथानक को लेकर पार्वती के जन्म के लेकर विवाह सहयोग वियोग तक का आता है। नटी नट नट जो है वो जन समाज के मनोरंजनार्थ ये लोग नट नटी का हास्यपूर्ण प्रसंग अपने नृत्यों में रखते हैं। ऐसे नृत्यों का आयोजन मेलों में अधिक होता है। दीपक नृत्य की बात करें तो प्रारंभ में यह नृत्य थाली नृत्य के समान ही होता था। अंत में थाल में जो है दिए सजाकर नर्तकी जो है नृत्य करती हैं। badrinath की बात करें तो badrinath एक हिंदू मंदिर है और ये भगवान विष्णु को समर्पित है। ये मंदिर भारत में उत्तराखंड में badrinath शहर में स्थित है। badrinath मंदिर चार धाम और छोटा चार धाम तीर्थ स्थलों में से एक है। यह अलकनंदा नदी के बाएं तट पर नर और नारायण नामक दो पर्वतों के बीच स्थित है। ये पंच बद्री से में से एक बद्री है। उत्तराखंड में पंच बद्री पंच केदार का बहुत महत्व है। kedarnath मंदिर की बात की जाए तो kedarnath मंदिर उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में आता है।
और उत्तराखंड में हिमालय पर्वत की गोद में kedarnath मंदिर बारह ज्योतिर्लिंग में से एक प्रमुख ज्योतिर्लिंग है। यह उत्तराखंड का सबसे विशाल शिव मंदिर है, जो कठुआ पत्थरों के विशाल शिलाखंडों को जोड़कर बना गया है और ये शिलाखंड भूरे रंग की है। मंदिर लगभग छः फीट ऊंचे चबूतरे पर स्थित है। मनसा देवी मंदिर की बात करें तो यह प्रसिद्ध धार्मिक स्थल है, जो haridvar में हर की पौड़ी के पास गंगा किनारे पहाड़ी पर स्थित एक श्रद्धा और आस्था का प्रमुख केंद्र है। यह धार्मिक स्थल haridvar शहर से लगभग तीन किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यह मंदिर बावन शक्तिपीठों में से एक है। haridvar के चंडी देवी और माया देवी के साथ मनसा देवी को भी सिद्ध पीठों में से प्रमुख माना जाता है। मनसा देवी को शक्ति का एक रूप माना जाता है। यह मंदिर माँ मनसा को जो है समर्पित है, जिसे वासुकी नाग की बहन के रूप में जाना जाता है। नंदा देवी मंदिर जो है कुमाऊं क्षेत्र के उत्तराखंड राज्य के अल्मोड़ा जिले के पवित्र स्थलों में से एक है। इस मंदिर में देवी दुर्गा का जो है अवतार विराजमान है और इस मंदिर को चंद वंश की इष्ट देवी या माँ नंदा देवी को जो है यह समर्पित है। नंदा देवी माँ दुर्गा का अवतार और भगवान शंकर की पत्नी है। पर्वतीय आंचल की मुख्य देवी के रूप में इसकी पूजा की जाती है और नंदा देवी गढ़वाल के राजा दक्ष प्रजापति की पुत्री थी। नीलकंठ महादेव मंदिर जो है वो भगवान शिव को समर्पित एक प्राचीन मंदिर है, जो कि उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले में ऋषिकेश के सर्वाश्रम राम झूला या शिवानंद झूला से जो है कुछ किलोमीटर की दूरी पर मणिकूट पर्वत की घाटी पर स्थित हैं। मणिकूट पर्वत की गोद में स्थित मधुमती, मणिभद्रा व पंकजा चंद्रबदा नदियों के ईशानमुखी संगम पर स्थित नीलकंठ महादेव मंदिर एक प्रसिद्ध धार्मिक केंद्र है। मेलों की बात की जाए तो कुंभ मेला उत्तराखंड के सबसे प्रमुख त्योहारों में से एक है। आपको बता दें कि यह मेला जिसमें देश भर के तीर्थयात्री जमा होते हैं, इस मेले में अपने पापों से मुक्ति पाने के लिए लोग गंगा नदी में डुबकी लगाते हैं। यह मेला तीन महीने तक चलता है और हर साल, हर चार साल में एक बार, चार साल में एक बार इलाहाबाद, haridvar, उज्जैन और नासिक में लगता है। इसका मतलब यह बारह साल में एक बार इन जगहों पर में से किसी एक जगह पर इस मेले का आयोजन होता है। उत्तराखंड के प्रमुख त्योहारों के अंदर जो है बसंत पंचमी ये उत्तराखंड में प्रमुखता से मनाया जाता है, बसंत के मौसम में मनाया जाता है। बसंत पंचमी उत्तराखंड का एक महत्वपूर्ण त्यौहार है और ये फरवरी के महीने में मनाया जाता है। इस मौके पर लोग जो है पीले वस्त्र धारण करते हैं। इस दौरान लोग चौफुला करते हैं। चौफुला एक प्रकार का नृत्य है और झुमेलिया नृत्य भी करते हैं। इसके अलावा लोग इस त्यौहार पर जो है पतंग भी उड़ाते हैं। तो बसंत पंचमी जो है ये उत्तराखंड का एक प्रमुख त्योहारों के अंदर आता है। अगले त्यौहार की अगर बात की जाए तो अगला जो त्यौहार है वो है लोक पर्व हरेला।
लोक पर्व हरेला जो है वो भी बहुत ही इम्पोर्टेंट त्यौहार है, क्योंकि हरेला जो है ये उत्तराखंड राज्य का एक सबसे महत्वपूर्ण त्यौहार कह सकते हैं। उत्तराखंड भारत का ऐसा राज्य है जहाँ पर लोग हर मौसम में कोई न कोई त्यौहार मनाते हैं। तो हरेला भी एक त्यौहार है, वो बारिश के मौसम में मानसून की शुरुआत में ये मनाया जाता है, यानी कि श्रावण महीने के अंदर ये जुलाई अगस्त में मनाया जाता है। कुमायूं समुदाय के लोग इसे मनाते हैं और इस त्यौहार को लेकर पौराणिक कथा भी है कि भगवान शिव और पार्वती के विवाह जो समारोह हैं उसके रूप में जो है इस हरेला त्यौहार को जो है मनाते हैं। हरेला त्यौहार जो है वो श्रावण के महीने में यानी कि जुलाई अगस्त में जो है प्रमुख जो है मनाया जाता है। अगला जो त्यौहार है वो है लोक पर्व फूल देवी। फूल देवी एक फूलों का त्यौहार है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, सभी परीक्षाओं में ये पूछा जाता है। उसके बाद मकर संक्रांति उत्तराखंड का प्रमुख त्यौहार है। इसके साथ ही अन्य राज्यों में भी ये मनाया जाता है। हिंदू धार्मिक ग्रंथों में मकर संक्रांति का अपना एक अलग महत्व है। इस खास दिन लोग सूर्य देवता की पूजा करते हैं, नदी में स्नान करते हैं। इसके अलावा उत्तराखंड के स्थानीय लोग इस मौके पर जो है पतंग भी उड़ाते हैं। थारू जनजाति जो है वो एक जनसंख्या की दृष्टि से उत्तराखंड की सबसे बड़ी जनजाति है और ये उधम सिंह नगर नगर के खट्टीमा, किच्छा और सितारगंज के 141 गांवों में निवास करती हैं। उत्तराखंड के अलावा थारू जनजाति अन्य राज्यों जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश व नेपाल में महाकाली नदी के पश्चिम तट पर निवास करती हैं। इसके इनके जो शारीरिक कद हैं वो छोटे होते हैं तथा ये चौड़े मुख वाले मंगलों से इनकी बनावट जो है मिलती हैं। तो ये जो है उत्तराखंड की प्रमुख जनजाति हैं। उसके बाद जो अगली जो जनजाति है वो है जौनसारी जनजाति। जौनसारी जनजाति उत्तराखंड की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति है, जो मुख्य रूप से भाबर क्षेत्र व देहरादून के चकराता, कालसी, त्यूनी, लाखामंडल क्षेत्र, टिहरी का जौनपुर और उत्तरकाशी के परग नेकाल क्षेत्र में निवास करते हैं। इनका संबंध इंडो आर्यन परिवार से देखने को मिलता है। इनकी मुख्य भाषा जौनसारी है तथा कहीं कहीं देवनागरी व हिमाचली भाषा भी जो है बोली जाती है। यह जनजाति खसास कारीगर और हरिजन खसास नामक तीन वर्गों में जो है बांटी गई हैं। भोटिया जनजाति एक अर्ध घुमंतु जनजाति है जो पूर्व में तिब्बत और चीन से व्यापार किया करती थी। इस जनजाति के लोगों को खस राजपूत कहते हैं। भोटिया जनजाति के लोगों को कश्मीर के लद्दाख में भोटा तथा हिमाचल जे किन्नौर में इन्हें भोट के नाम से जाना जाता है। उत्तराखंड में भोटिया जनजाति के लोग पिथौरागढ़, चमोली तथा उत्तरकाशी जिले के एक सौ इक्यानवे सीमावर्ती गांवों में निवास करते हैं, जिनमें अंगर, जादूंग व नेलग उत्तरकाशी में, चमोली में माणा, मलारी आदि निवास करते हैं। बोक्सा जनजाति जो है वो उत्तराखंड के तराई भाबर क्षेत्र में उधम सिंह नगर के बाजपुर, गदरपुर एवं काशीपुर, नैनीताल के रामनगर, पौड़ी के दुगड़ा तथा देहरादून के विकासनगर और डोईवाला एवं सहसपुर विकासखंडों के एक सौ तिहत्तर गाँव में निवास करते हैं। नैनीताल व उधम सिंह नगर के बोक्सा बोल क्षेत्र को बुक्साड़ कहा जाता है। इनके वंशजों के बारे में विद्वानों का मत है कि इन्हें पवार वंश का जो है माना जाता है। अगले utrakhand ke bandh में जो है मुख्य रूप से टिहरी विकास परियोजना आती है और इसकी जो है उत्तराखण्ड राज्य के टिहरी शहर के पास केंद्रीय एक प्रमुख पन बिजली ये परियोजना है। बांध की ऊंचाई 855 फीट मानी जाती है। ये पूरी दुनिया में पांचवा सबसे लंबा बांध है। टिहरी बांध मध्य हिमालय के भूकंपीय गैप में स्थित है। इसके स्थान का क्षेत्र एक प्रमुख भूगर्भीय दो क्षेत्र के रूप में भी जाना जाता है। बांध के संस्थापनों का दावा है कि रिएक्टर पैमाने पर लगभग 7.2 की तीव्रता के भूकंप का ये जो है सामना कर सकता है। टिहरी बांध का मुख्य उद्देश्य लगभग 2400 मेगावाट की बिजली उत्पादन है। यह लगभग 27 लाख हेक्टेयर क्षेत्र की सिंचाई आवश्यकता को भी पूरा करता है। दिल्ली, उत्तर प्रदेश, उत्तराखण्ड के औद्योगिक क्षेत्रों को जो है यह जल आपूर्ति करता है। अगला है धौली गंगा बांध। धौली गंगा बांध उत्तराखण्ड राज्य का एक बांध है। यह धौली गंगा पावर प्रोजेक्ट के तहत बनाया गया है। इसका निर्माण भारत, नेपाल और चीन के भारतीय हिमालय के सीमावर्ती त्रिकोण में किया गया है। बांध को लगभग छब्बीस छप्पन मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया है और यह कंक्रीट से भरा हुआ चट्टान से भरा बांध है। इस बांध की मुकुट लंबाई 270 मीटर है। बांध की मोटाई एक मीटर है। उसके बाद अगला है हरिपुरा बांध। हरिपुरा बांध उत्तराखण्ड के उधम सिंह नगर में स्थित है। बांध की ऊंचाई लगभग 10.98 मीटर और लंबाई लगभग 7,980 मीटर है। बांध के निर्माण के पीछे का प्रमुख कारण सिंचाई था। बांध का निर्माण जो है वो 1975 में जो है ये पूरा हुआ था। अगला बांध है इचरी बांध। इचरी बांध उत्तराखण्ड के देहरादून जिले में स्थित है। बांध की ऊंचाई लगभग उनसाठ पॉइंट दो पाँच मीटर और लंबाई लगभग एक सौ पचपन मीटर है। बांध के निर्माण के पीछे पन बिजली का उत्पादन करना था। गंगा नदी इचरी बांध का बेसिन बनाती है। इसका निर्माण उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ। मनेरी बांध उत्तराखण्ड के उत्तरकाशी जिले में स्थित है। बांध की ऊंचाई लगभग उनचालीस मीटर है और लंबाई की बात की जाए तो 127 मीटर है। बांध के पीछे का जो प्रमुख उद्देश्य है वो पन बिजली का उत्पादन था। अगले दर्रे की बात की जाए तो उत्तराखण्ड के अंदर श्रृंगकंठ दर्रा, धांगला दर्रा, मुलिंगला, नेलंग साग चौकला, माणा डूंगरीला, नीति दर्रा, किंगरी बिंगरी, उट्टा जयंती, बालचा दुर्रा, लम लंग दर्रा, चोरी होती दर्रा, शल शलता दर्रा, बारा होती दर्रा, दारमा दर्रा, लिपुलेख दर्रा, मानसा दर्रा, लंपिया दुर्रा और लेवी दुर्रा जो है utrakhand ke prmukh दर्रे हैं।
इसके अंदर माना, नीति और लिपुलेख जो है प्रमुख है। नीति दर्रा चमोली तिब्बत को जो है जोड़ने का कार्य करता है और माना दर्रा की अगर बात की जाए तो ये चमोली तिब्बत को जोड़ता है। माना और नीति दोनों चमोली तिब्बत को जोड़ते हैं। लिपुलेख दर्रा जो है पिथौरागढ़ से तिब्बत के बीच में स्थित है। लमलंग जो दर्रा है वो चमोली और तिब्बत के बीच में स्थित है। उसके बाद बाल बालचा दुर्रा जो दर्रा है वो चमोली और तिब्बत के बीच में आता है। तो उत्तराखंड में जो है बहुत सारे दर्रे हैं। अगली बात की जाए तो उत्तराखंड में कृषि की, उत्तराखंड की लगभग 90 प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर निर्भर है। राज्य में कुल खेती योग्य क्षेत्र सात लाख चौरासी हज़ार एक सौ सत्रह हेक्टेयर हैं। राज्य की कुल आबादी का पिचहत्तर प्रतिशत हिस्सा जो है ग्रामीण है, जो अपनी आजीविका के लिए परंपरागत रूप से कृषि पर निर्भर हैं। आज़ादी के बाद जब उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश भूमि सुधार कानून में ग्राम पंचायतों को उनकी सीमा की बंजर, परती, चरागाह, नदी, पोखर, तालाब आदि श्रेणी की जमीनों के प्रबंध व वितरण का अधिकार दिया गया, तो पहाड़ की ग्राम पंचायतों को इस अधिकार से वंचित करने के लिए सन 1960 में कुमाऊं उत्तराखंड जमींदारी विनाश एवं भूमि सुधार कानून कुजा एक्ट जो है आया था। यही कारण है जो है पूरे भारत में ग्राम पंचायतों के अंदर कृषि कानून बना। यहाँ पर जो है मोटे अनाज, रागी, जुंगरा, कोणी, चीना, धान, गेहूँ, जौ, दालें, तिलहन, कम उपयोग वाली फसलें चेलाई, कुट्टू, ओगड़, बथुआ, कद्दू, भंगिरा, जखिया आदि की जो है प्रमुखता से यहाँ पर जो है कृषि की जाती है। यहाँ पर सामान्यतः जो है पहाड़ी कृषि की जो है प्रधानता रहती है। अगली बात करें तो उत्तराखंड राज्य की चित्रकला की बात की जाए तो उत्तराखंड की चित्रकला में प्रमुख चित्र हैं एपण या छिपण चित्र। उत्तराखंड लोक चित्रकला शैली में एपण का प्रमुख स्थान है। इस कला का उपयोग मुख्यतः धार्मिक अनुष्ठानों व मांगलिक कार्यों में किया जाता है। एपण को मुख्यतः तीन उंगलियों से लिखा जाता है। इसके बिना धार्मिक अनुष्ठान, त्योहार व पूजा अधूरी मानी जाती है। धार्मिक अनुष्ठानों में इस कला का प्रयोग चौकी बनाने व दहलीज व आंगन में सजावट के लिए किया जाता है। इसके अंतर्गत गेरू लाल मिट्टी व चावल के गोल विस्वार से सूर्य, चंद्र, स्वास्तिक, शंख, पुष्प आदि आकृतियाँ बनाई जाती हैं। तो एपण जो है या छिपण जो है यहाँ की प्रमुख कलाकृति हैं जो चित्रकला के अंदर आती हैं। चित्रकला की और बात की जाए तो यहाँ का जो अगला चित्र है वो कांगड़ा चित्र शैली है और उत्तराखंड लोक चित्रकला शैली में कांगड़ा चित्र शैली की भी साफ झलक देखी जा सकती है। इस चित्रकला की शुरुआत जो है महाराजा संसार चंद के शासनकाल में हुई। कांगड़ा चित्र शैली को चित्रकारी का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। महाराजा संसार चंद वैष्णव धर्म के अनुयायी व कृष्ण भक्त थे। यही कारण है कि उत्तराखंड चित्र शैली में कृष्ण ही छाए रहे। इस चित्र शैली से संबंधित चित्र विश्व के अनेक संग्रहालय में जो है संरक्षित हैं। अगली जो प्रमुख इसके चित्र हैं वो ज्योति मातृका चित्र हैं, जो विभिन्न रंगों के प्रयोगों से देवी देवताओं के सुंदर चित्र बनाए जाते हैं।
दूसरा जो चित्र है प्रकीर्ण चित्र है। इसके अंतर्गत रंग व ब्रुश या अंगुलियों के माध्यम से कागज, दरवाजों, चौराहों आदि पर विभिन्न प्रकार के जो है चित्र बनाए जाते हैं। ज्योति मात्र का चित्र दशहरा, नवरात्रि, दीपावली आदि मांगलिक अवसरों पर जो है ये बनाए जाते हैं। अगले जो चित्र हैं उनके अंदर जो है प्रसिद्ध चित्रों के अंदर एक चित्रकार हुए थे जिनका नाम है मोलाराम तोमर। मोलाराम तोमर जो है गढ़वाल शैली का सबसे महान चित्रकार था, जिसे प्रदीप शाह, ललित शाह, जय कीर्ति शाह और प्रद्युम्न शाह का संरक्षण प्राप्त हुआ। मोलाराम की मृत्यु के पश्चात गढ़वाल शैली की अवनति होने लगी। मोलाराम द्वारा बनाए गए प्रमुख चित्रों में चंद्रमुखी, मयंकमुखी, मस्तानी, राधा कृष्ण मिलन, उत्कंठिता नायिका, विप्रलंबा नायिका, सितार प्रिया, जयदेव वजीर दंपति, प्रद्युम्न शाह व रानी का चित्र, हिंडोला, वाकसटिया नायिका आदि हैं। खनिजों की बात की जाए तो उत्तराखंड में प्रमुखता से चूना पत्थर मिलता है, जो देहरादून, टिहरी, गढ़वाल, पौड़ी गढ़वाल, चमोली जिले में मिलते हैं। इसके अतिरिक्त चूना पत्थर उत्तराखंड राज्य में अल्मोड़ा, नैनीताल व पिथौरागढ़ में जो भी है कई जगह उपलब्ध है। चूना पत्थर का उपयोग जो है मुख्य रूप से जो है सीमेंट बनाने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। चूना पत्थर के बाद जो अगला जो खनिज है वो है संगमरमर। उत्तराखंड राज्य में संगमरमर जो है वो देहरादून, टिहरी जनपद से जो है प्राप्त होता है। संगमरमर भी जो है उत्तराखंड का एक प्रमुखतया पाए जाने वाला खनिज है। उसके बाद जो अगले जो खनिज हैं उसके अंदर मैग्नेसाइट हैं। मैग्नेसाइट उत्तराखंड राज्य में कुमाऊं मंडल के अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, बागेश्वर तथा गढ़वाल मंडल के चमोली में काफ़ी अधिक मात्रा में मिलता है। उत्तराखंड राज्य से मिलने वाला मैग्नेसाइट प्रदेश की ही नहीं बल्कि देश का भी मैग्नेसाइट का भंडार का प्रमुख क्षेत्र है। मैग्नेसाइट का उपयोग लोहा इस्पात तथा सीमेंट कारखानों में विशाल भट्टी में ताप रहित जो ईंटें होती हैं उनको बनाने में किया जाता है। मैग्नेसाइट के बाद जो है अगला जो खनिज है वो है खड़िया चौक। खड़िया चौक जो है देहरादून, टिहरी, पौड़ी, चमोली, नैनीताल आदि जनपदों में पाया जाता है। फास्फेट खनिज उत्तराखंड के देहरादून, टिहरी, नैनीताल जनपदों में रॉक फास्फेट के बहुत से भंडार हैं। फास्फेट का जो है उपयोग है वो अम्लीय मृदा के उपचार में इसका उप, जो है उपयोग किया जाता है। मृदा की उर्वरता जब घट जाती है, अम्लीय मृदा हो जाती है, तो इसमें जो है फास्फेट को जो है डाला जाता है, जिसे हम रॉक फास्फेट के नाम से भी जानते हैं। अगले जो खनिज हैं उनके अंदर जो है आते हैं वो यूरेनियम, सोना, चांदी, बहुत सारे जो है खनिज इनके अंदर आते हैं उत्तराखंड के अंदर। तो अगला है डोलोमाइट। डोलोमाइट जो है देहरादून, टिहरी व पिथौरागढ़ जिले में डोलोमाइट पाया जाता है। डोलोमाइट का उपयोग जो है सीमेंट, प्लास्टर ऑफ पेरिस तथा तेजाब आदि के निर्माण में किया जाता है। सेल खड़ी जो है यह प्रमुखतया देहरादून, टिहरी, पौड़ी गढ़वाल जनपद में जो है सेल खड़ी के भंडार आते हैं। सेल खड़ी का उपयोग जो है रासायनिक उर्वरक, सीमेंट, कागज आदि में किया जाता है। अगले जो खनिज हैं उनके अंदर जो है आने वाले खनिज हैं डोलोमाइट, सेलखड़ी, ये आपको बताई दिए हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट ये खनिज हैं जो उत्तराखंड में जो है प्रमुखता से ये खनिज पाए जाते हैं। आगे के खनिजों की अगर बात की जाए तो इसके अंदर जो है गंधक आता है। गंधक राज्य में जो है गंधक की खोज सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में चमोली के नंदप्रयाग में रूप गंगा घाटी में हुई थी। इसके बाद प्रदेश में चमोली के ही गोहना ताल के पास ये पाया गया। देहरादून के सहस्त्र धारा के जल में गंधक जो है वो गुला पाया गया। यह भी माना जाता है कि सहस्त्र धारा में नहाने से त्वचा के कई रोग ठीक हो जाते हैं। अगला जो खनिज है वो है जिप्सम। प्रदेश में जिप्सम मुख्य रूप से देहरादून, टिहरी, पौड़ी, नैनीताल तथा अल्मोड़ा में पाया जाता है। जिप्सम का उपयोग की बात की जाए तो इसका उपयोग सीमेंट में जो है इसको मिलाया जाता है। गंधक व अमोनियम सल्फेट के निर्माण में भी जो है जिप्सम का मुख्यतः रूप से जो है इसका उपयोग किया जाता है। जिप्सम एक बहुत ही महत्वपूर्ण खनिज है। अगला खनिज है सोना। सोना जो है शारदा व रामगंगा के बालू में कुछ मात्रा में ये पाया जाता है। इसके अतिरिक्त उत्तराखंड राज्य में सोना अलकनंदा और पिंडार के बालू में भी जो है मिलता है। चांदी की बात करें तो प्रदेश में चांदी अल्मोड़ा जनपद में कुछ मात्रा में मिलता है। यूरेनियम यूरेनियम जो है उसके होने के संकेत टिहरी गढ़वाल जिले से प्राप्त हुए हैं। अभी यूरेनियम की यहाँ पर जो है खुदाई नहीं की जाती है, लेकिन यहाँ पर यूरेनियम के जो है टिहरी गढ़वाल में जो है यूरेनियम के भंडार मिले हुए हैं। इसके बाद हम उत्तराखंड के प्रमुख जो दर्शनीय स्थल हैं उनके बारे में जो है पढ़ेंगे। उत्तराखंड के जो प्रमुख रूप से दर्शनीय स्थल आते हैं उसके अंदर जो पहला मुख्य रूप से प्रसिद्ध दर्शनीय स्थल है वो है kedarnath, badrinath. badrinath उत्तराखंड का एक लोकप्रिय तीर्थ स्थल और पर्यटक स्थल है। badrinath समुद्र तल से औसतन 3100 मीटर की ऊंचाई पर स्थित हैं और अलकनंदा नदी के तट पर स्थित हैं। ये भारत के चार धामों में से एक है। शहर में कई ट्रैक मार्ग भी हैं और यह पर्वतीय अभियानों के लिए प्रसिद्ध हैं। badrinath मंदिर मुख्य आकर्षण है। ये भगवान विष्णु को समर्पित है और चार धाम और छोटा चार धाम हिंदू तीर्थ यात्रा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। मंदिर दिव्य देशम के नाम से जाने जाने वाला तमिल संतों द्वारा भगवान विष्णु को समर्पित 108 मंदिरों में से एक है। badrinath मंदिर परिसर के पास के गर्म झरने अपने धार्मिक और औषधीय मूल्यों के लिए पूजनीय है। यह तीन मुख्य गर्म झरने हैं, तप्त कुंड, सूरज कुंड और नारद कुंड।
अगला जो है नैनीताल पर्यटन स्थल। नैनीताल का दर्शनीय हिल स्टेशन उत्तराखंड में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है। उपयुक्त रूप से भारत का झील जिला इसे कहा जाता है। ये कई जिलों से घिरा हुआ है। हिल स्टेशन के चारों ओर बर्फ से ढकी विशाल चोटियां हैं जो समुद्र तल से सात हजार फीट ऊपर हैं। नैनी या नैनीताल में केंद्र एक प्राकृतिक ताज़ा झील है। आंखों के आकार की ये झील कुमाऊं क्षेत्र की सबसे प्रसिद्ध झीलों में से एक है। ये नौका विहार, पिकनिक और शाम की शहर के लिए आदर्श स्थान माना जाता है। नैनीताल झील सात चोटियों से घिरी एक मनमोहक झील है। ऊंचे पहाड़ों को देखने के लिए नाव की सवारी, विशेष रूप से पहाड़ों पर सुंदर सूर्यास्त, हिमालय के ऊंचे पहाड़ों से घिरे नैना देवी के मंदिर में पूजा अर्चना करते हैं। अगला है उत्तराखंड के रुद्रप्रयाग जिले में स्थित kedarnath. गढ़वाल हिमालय पर्वत माला में स्थित एक छोटा सा शहर है। इसे हिंदुओं के सबसे पवित्र तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। यह प्रसिद्ध kedarnath मंदिर है जो छोटा चार धाम यात्रा का हिस्सा है। पवित्र नदी मंदाकिनी के पास तीन हजार पाँच सौ चौरासी मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यह मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। kedarnath मंदिर बाद में भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। ऐसा माना जाता है कि मंदिर का निर्माण पांडवों ने युद्ध के दौरान की गई हत्याओं के पाप को, पाप से खुद को मुक्ति पाने के लिए किया गया था। kedarnath मंदिर के पीछे kedarnath शिखर, केदार गुंबद और अन्य हिमालय हैं। चोटियाँ दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी गौरीकुंड देखने लायक हैं। यह स्थान माना जाता है कि यहाँ देवी पार्वती ने भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए तपस्या की थी। अगला है ऋषिकेश। ऋषिकेश उत्तराखंड के सबसे अच्छे पर्यटन स्थलों में से एक है। ये अपने शांत मंदिरों, river rafting, bungee jumping, zip lining, trekking, विशाल झूले और रॉक क्लाइंबिंग जैसे रोमांचकारी साहसिक खेलों के लिए लोकप्रिय हैं। सुंदर हिमालय के खिलाफ स्थित ऋषिकेश में पवित्र गंगा है। पर्यटक यहाँ आध्यात्मिक तीर्थ यात्रा और कल्याण के लिए आते हैं, क्योंकि ये योग और ध्यान की विश्व राजधानी के रूप में प्रसिद्ध हैं। जुड़वा पुल, राम और लक्ष्मण झूला वास्तुशिल्प उपलब्धियां हैं, क्योंकि ये पुल गंगा के ऊपर 750 फीट पर निलंबित है। ऋषिकेश ये पुल गंगा के ऊपर 750 फीट जो है ऊपर निलंबित हैं। अगला है उत्तराखंड की राजधानी देहरादून। हिमालय की तलहटी में स्थित उत्तराखंड के पर्यटक स्थलों में से एक है। देहरादून की प्राकृतिक सुंदरता और जीवन की शांत गति पर्यटकों को आराम करने में मदद करती हैं।
देहरादून पर्यटन स्थल जिन्हें कोई भी देख सकता है, उनमें गुफाएं, झरने, प्राकृतिक झरने शामिल हैं। शारदा, जिसका अर्थ है हजार गुना वसंत, एक लोकप्रिय आकर्षण है। यह अपने चिकित्सीय और औषधि गुणों के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि ये पानी में सल्फर होता है। सहस्त्रधारा के पास रोपवे आगंतुकों को आसपास के क्षेत्र के मनोरम दृश्य का आनंद लेने के लिए एक उच्च बिंदु पर ले जाता है। देहरादून के अन्य पर्यटक स्थलों में रोबर की गुफा, मालसी हिरण पार्क, राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद शामिल हैं। देहरादून जो है उत्तराखंड की एक राजधानी भी है। उसके बाद अगला जो पर्यटन स्थल है वो है haridvar. haridvar जिसे कुंभ नगरी भी कहा जाता है, तीर्थ यात्रा और दर्शनीय स्थलों की यात्रा के लिए haridvar उत्तराखंड में घूमने के स्थानों में से एक है। भारत के सबसे पवित्र शहरों में से एक के रूप में ये जाना जाता है। haridvar कई मंदिरों और आश्रमों का घर है। प्रभु के प्रवेश द्वार के रूप में अनुवादित haridvar कुंभ मेले के लिए प्रसिद्ध हैं। विभिन्न मंदिरों को अलावा haridvar में तेरहवीं शताब्दी की प्रसिद्ध दरगाह है। हर की पौड़ी घाट एक दर्शनीय स्थल है। ऐसा माना जाता है इस घाट को राजा विक्रमादित्य ने अपने भाई की याद में बनवाया था। haridvar में शाम की आरती में शामिल हो, जो एक दिव्य दृष्टि है। ब्रह्म कुंड को सबसे अद्भुत आरतियों में से एक माना जाता है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान का हिस्सा चिल्ला वन्यजीव अभ्यारण्य प्रकृति और साहसिक प्रेमियों के लिए यह एक लोकप्रिय गंतव्य है। प्राकृतिक सुंदरता और समृद्ध जैव विविधता भारत और विदेशों में से जो है बहुत ही विख्यात आती हैं। दोस्तों ये था उत्तराखंड राज्य दर्शन। उत्तराखंड राज्य दर्शन के अंदर हमने एक वीडियो में जो है 21 टॉपिक कवर किए हैं जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक और अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर दे। हम इसी प्रकार के वीडियो जो है इस चैनल पर लेके आते रहते हैं। राज्य दर्शन के लिए अगला वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।